नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News और मैं हूँ आपके साथ प्रियंका तिवारी। खबरों को विस्तार से जानेंगे। Jharkhand के देवघर जिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मंगलवार को होने वाले दौरे को लेकर तैयारियाँ चल रही हैं, जहाँ वो एक हवाई अड्डे सहित कई परियोजनाओं का उद्घाटन करने वाले हैं। ये जानकारी अधिकारियों ने दी। पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि पीएम मोदी नई परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे और और 11.5 किलोमीटर लंबे रोड शो में हिस्सा लेंगे। उन्होंने बताया कि जिले में सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। अधिकारी ने बताया कि दौरे के दौरान प्रधानमंत्री 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक बाबा वैद्यनाथ धाम मंदिर में दर्शन करेंगे। एक आधिकारिक विज्ञप्ति में कहा गया है कि प्रधानमंत्री Jharkhand में 16,000 करोड़ रुपए की परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे और उद्घाटन करेंगे। वाराणसी के काशी विश्वनाथ मंदिर परिसर में ज्ञानवापी मस्जिद और श्रृंगार गौरी मंदिर केस में आज अहम सुनवाई होगी। वाराणसी की जिला अदालत में ज्ञानवापी श्रृंगार गौरी परिसर मामले में मुकदमे की सुनवाई करने या नहीं करने के मुद्दे पर आज यानी 12 जुलाई को सुनवाई होगी। सुनवाई से एक दिन पहले हिंदू पक्ष ने ट्रस्ट का गठन किया है, जो कोर्ट के मामलों की देखरेख करेगा। वर्तमान में केस की मेरिट पर चल रही सुनवाई मुस्लिम पक्ष अपनी दलीलें पेश कर रहा है। 12 जुलाई को मुस्लिम पक्ष की पेश की गई जब दलीलें पूरी हो जाएँगी तब हिंदू पक्ष अपने दावे पेश करेगा। रक्षा मंत्रालय से जुड़ी सलाहकार समिति की सोमवार को बैठक हुई। बैठक में मौजूदा विपक्ष के सांसदों ने एक बार फिर अग्निपथ योजना को वापस लेने की मांग की। बैठक में मौजूद विपक्ष के छह सांसदों ने अग्निपथ योजना को वापस लेने की मांग करते हुए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को एक ज्ञापन सौंपा। साथ ही आपको बता दें कि बैठक की अध्यक्षता रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने की, जहाँ संबंधित मंत्रालय के मंत्री ही सलाहकार समिति के पद अध्यक्ष होंगे। बैठक में समिति के 12 सदस्य मौजूद रहे। बैठक में शामिल विपक्ष के सांसदों ने एक बार फिर सरकार से अग्निपथ योजना वापस लेने की मांग की। विपक्ष के छह सांसदों ने रक्षा मंत्री को योजना वापस लेने की मांग करते हुए एक ज्ञापन भी सौंपा है। हालाँकि ज्ञापन पर कांग्रेस के सांसद मनीष तिवारी ने हस्ताक्षर नहीं किए। मनीष तिवारी शुरू से ही इस योजना का समर्थन कर रहे, लेकिन हालाँकि सूत्रों के मुताबिक तिवारी ने योजना से जुड़े कुछ आशंकाओं को रक्षा मंत्री के सामने जरूर रखा है।
भारत के राष्ट्रपति पद के लिए आदिवासी नेता द्रौपदी मुर्मू की उम्मीदवारी को समर्थन देने का फैसला किया है। टीडीपी ने कहा कि उनका ये निर्णय सामाजिक न्याय के लिए प्रतिबद्ध लोगों की निशानी है। टीडीपी ने पहले भी भारत के राष्ट्रपति पद के लिए के आर नारायण और एपीजे अब्दुल कलाम की उम्मीदवारी का समर्थन किया था और कहा था कि ये सामाजिक न्याय के लिए पार्टी की प्रतिबद्धता का उत्कृष्ट उदाहरण है। तो वहीं इससे पहले बेंगलुरु पहुँची मुर्मू का कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई, बीजेपी के प्रदेश इकाई के अध्यक्ष नलिन कुमार कतील और पार्टी के कई अन्य पदाधिकारियों ने हवाई अड्डे पर स्वागत किया और उनको एक शॉल, मैसूर पेटा यानी पगड़ी और माला पहनाई गई। मुर्मू ने यहां बीजेपी के विधायकों और सांसदों को संबोधित किया और उनका समर्थन मांगा। मुर्मू ने पहले भी देवगौड़ा से बात की थी और राष्ट्रपति चुनाव में उनसे आशीर्वाद मांगा था और एचडी कुमारस्वामी ने मुर्मू को पार्टी की ओर से समर्थन देने का संकेत दिया था। तो वहीं सुभासपा नेता ओम प्रकाश राजभर अपने बयानों से पलटने के लिए हमेशा सुर्खियों में रहते हैं। हाल ही में ओम प्रकाश राजभर ने समाजवादी पार्टी गठबंधन से अलग होने के संकेत दिए थे। मंगलवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सपा को झटका देने की उनकी तैयारी थी, लेकिन उससे पहले एक बड़ा झटका खुद ओम प्रकाश राजभर को लगा है। दरअसल पार्टी के उपाध्यक्ष शशि प्रताप सिंह ने ओम प्रकाश राजभर पर तमाम गंभीर आरोप लगाते हुए सुभासपा में टूट का ऐलान किया है। हालाँकि अब सुभासपा के लोग कह रहे हैं कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन समाजवादी पार्टी साफ तौर पर कह चुकी है कि अभी राजभर की पार्टी में बड़ी टूट होगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले उनके पार्टी के पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष शशि प्रताप सिंह ने अलग होने का ऐलान कर दिया। इसके साथ ही उन्होंने ओम प्रकाश राजभर पर कई गंभीर आरोप भी लगाए। शशि प्रताप सिंह ने कहा कि ओम प्रकाश राजभर केवल अपने बेटे और पत्नी को आगे बढ़ाना चाहते हैं, वे देश के सबसे बड़े झूठे नेता हैं।